नमस्कार दोस्तों, welcome to stock market update channel. आज के इस इंपॉर्टेंट वीडियो में हम बात कर लेते हैं Brightcom ग्रुप के बारे में। वीडियो के इन्फॉर्मेशन आपको अच्छी लगे तो लाइक कर देना और चैनल पे पहली बार है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, क्योंकि बीसीजी के बारे में यदि कोई छोटी से भी छोटी अपडेट आती है तो मैं हमारी चैनल पे आप तक लाने की पूरी कोशिश करते हैं। दोस्तों अब बात करते हैं इस वीडियो में कि क्या बीसीजी अब किस लेवल पे जाकर रुकेगा, क्या ये 50 पे जाएगा या फिर से 20 पे जाएगा। मार्केट की वॉलाटिलिटी में दोस्तों आज पूरी तरह से मार्केट डाउन ट्रेंड में था, लेकिन फिर से वहाँ से अप ट्रेंड में आ गया, लेकिन बीसीजी में कोई मूवमेंट हमें देखने को नहीं मिली। जिस तरह का ग्राफ आप यहाँ देख रहे हैं दोस्तों, पूरी तरह से कंसोलेट हो रहा था, लेकिन फिर से बड़ा गैप डाउन हो गया और फिर से थोड़ा बहुत संभल गया। लेकिन जो एक्सपेक्टेशन थी सभी Brightcom ग्रुप के इन्वेस्टर को बीसीजी कंपनी के मैनेजमेंट पे, वो कहीं ना कहीं वीक साबित हो रही है। जिस तरह का नोटिफिकेशन आया था बोर्ड मीटिंग का, और उस बोर्ड मीटिंग पे कई इन्वेस्टर की बड़ी नज़र थी, लेकिन जिस तरह का आउटकम आना था Brightcom ग्रुप का, वैसा आउटकम कंपनी नहीं दे पाई। तो ऐसे में दोस्तों अब बीसीजी में यदि आप अभी लॉस में है दोस्तों तो ये स्टॉक और भी गिर सकता है। ये हमारा खुद का एक्सपीरियंस है और ये हमारी पर्सनल स्ट्रेटेजी है। हमारी ये प्रिडिक्शन हमारी पर्सनल रहेगी। यदि आपको कुछ इस स्टॉक में दिखता है आगे जाके 40 के लेवल को क्रॉस करेगा, तो दोस्तों मार्केट की वॉलाटिलिटी में जब तक Brightcom ग्रुप की तरफ से कुछ पॉजिटिव न्यूज़ नहीं आती, क्वार्टर टू की रिजल्ट का डेट का अनाउंसमेंट या दोस्तों शेयर होल्डिंग्स पैटर्न के बारे में कुछ अपडेट आएगी, या दोस्तों कुछ फॉरेंसिक ऑडिट का अपडेट आ जाता है, तो उसके बाद ही इस स्टॉक में तेज़ी बन सकती है, क्योंकि मैनेजमेंट की कोई छोटी सी अपडेट से स्टॉक में कोई बड़ी मूवमेंट नहीं आएगी। ये स्टॉक का पुराना रिकॉर्ड है। कुछ सभी इन्वेस्टर यार अभी जो इन्वेस्टर Brightcom ग्रुप में इन्वेस्ट करते हैं वो इतने तो समझदार हो गए हो गए कि कोई भी अपडेट आएगी तो वो पॉजिटिव होगी या नहीं। कंपनी की तरफ से जो बोर्ड मीटिंग में पहले से ही बता दिया था 2-3 मंथ पहले ही, वो फिर से इस बोर्ड मीटिंग के ज़रिए कुछ अपडेट देने की कोशिश की गई, लेकिन वो सभी इन्वेस्टर ने नेगेटिव लिया और उसी वजह से ए स्टॉक में अभी गिरावट जारी है।
आने वाले दो तीन दिन में कंपनी की तरफ से कुछ बड़ी न्यूज़ आ सकती है, तो इंतज़ार है बड़ी न्यूज़ का। जैसे ही बड़ी न्यूज़ आएगी तभी जाके इस स्टॉक में इन्वेस्टमेंट करना चाहिए। ये हमारा पर्सनल प्रेडिक्शन है। आपको इन्वेस्टमेंट करने से पहले खुद का रिसर्च ज़रूर कीजिए दोस्तों, क्योंकि शेयर मार्केट किसी भी प्रेडिक्शन को पूरी तरह से नहीं संभल पाता, क्योंकि कितना भी बड़ा रिसर्चर क्यों ना हो, स्टॉक मार्केट में प्रिडिक्शन करना बहुत मुश्किल होता है। तो ऐसे में जब तक कंपनी की तरफ से कुछ बड़ी न्यूज़ ना आए तब तक इस स्टॉक से दूर ही रहने में भलाई है। यदि आप प्रॉफिट में है तो प्रॉफिट बुकिंग यहाँ डेफिनेटली कर लेनी चाहिए, क्योंकि ये स्टॉक धीरे धीरे तीस के लेवल पे आएगा ही आएगा, क्योंकि ये तीसरी या चौथी बार ऐसा होगा कि फिर से तीस के लेवल पे जाकर ही रुकेगा और वहाँ से सपोर्ट लेने की कोशिश होगी। तो कंपनी की तरफ से बड़ी न्यूज़ आने की इंतज़ारी है लगातार। जैसे ही कुछ बड़ी न्यूज़ आएगी कंपनी की तरफ से तो वे वो मैं आप तक लाने की कोशिश करूँगा, लेकिन तब तक के लिए इस स्टॉक से कुछ स्टडी करने में ही भला है। हमारा ये प्रेडिक्शन पर्सनल है, बार-बार कहता हूँ इसीलिए, क्योंकि बड़े-बड़े इन्वेस्टर दोस्तों इस स्टॉक में ऐसे फंस गए हैं कि जैसे ना पूछो बात। बड़ा लॉस, बड़ी क्वांटिटी में एक ही स्टॉक में इन्वेस्टमेंट, कई इन्वेस्टर ने मेरे कितने भी ग्रुप में दोस्तों तीन चार फ्रेंड्स ऐसे हैं कि उन्होंने एक ही स्टॉक बीसीजी में बड़ा इन्वेस्टमेंट किया है और वो अभी ह्यूज लॉस में है। उसका लॉस कैसे रिकवर किया जाए उसकी भी उसे कोई बताने वाला नहीं है। 64 या 64 के ऊपर की बाइंग के साथ अभी कई इन्वेस्टर फंसे हुए हैं। तो ऐसे में दोस्तों ये स्टॉक का बढ़ना काफ़ी ज़रूरी है, क्योंकि सभी इन्वेस्टर काफ़ी लॉस में है। तो ऐसे में गुजारिश रहेगी कंपनी की तरफ से कुछ जल्द से जल्द कुछ बड़ी अपडेट दे और पॉजिटिव न्यूज़ के साथ सभी इन्वेस्टर को कुछ लॉस कम करने का मौका भी दे। आज का वीडियो यहीं समाप्त करते हैं। कल की कुछ बड़ी अपडेट आएगी तो वो मैं आप तक लाने की ज़रूर कोशिश करूँगा। धन्यवाद।